शिमला हिमाचर प्रदेश की कैपिटल है और यहां का सबसे खुबसूरत शहर है ब्रिटिश काल की आर्किटेक्चर बिल्डिंग, खुबसूरत पहाडिया और यहां का मौसम शिमला को और भी यूनिक एंड ब्यूटिफुल बनाता है और जब भी हम हिमाचर प्रदेश की ट्रिप प्लान करते हैं, दो प्लेसिस को मिस्त नहीं करते वो है शिमला एंड मनाली और अगर आप भी शिमला का रोड ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो यह वीडियो आपकी काफी हेल्प करने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको शिमला की कुछ बेस्ट प्लेसिस बताएंगे आप भी इन प्लेसिस को अपनी नेक्स्ट शिमला ट्रिप में इंप्लूट कर सकते हैं तो सबसे पहली जगया है शिमला का दरिश यह शिमला का सबसे फेमस लोकेशन है जो की हाथ ओफ शिमला में लोकेटर है यह एक ओपन प्लेस है और यहाँ से शिमला का जो नजारा है न वो बहुत ब्यूटिफुल लगता है यहाँ पर आप स्ट्रीट वॉक, यहाँ का अथिम्टेक फूड और कुछ स्ट्रीट परफॉर्मेंस को भी एंजोई कर सकते हैं दरिट से वॉक करते हुए आप यहाँ का फेमस क्राइस चर्च विजट कर सकते हैं दे क्राइस चर्च नियोबर्थिक स्टाइल में बना नौथ इंडिया का सबसे पुराना चर्च है इसी बनाया गया था 1857 में और यह इंडिया का सबसे खुब्सुरत चर्च में से एक है इस चर्च का नाइट एंडे दोनों ही व्यू बहुत ही अमेजिंग है और आप इस हरिटेस चर्च के दोनों ही व्यू को मिस नहीं कर सकते नेक्स्ट लोकेशन आप शिमला का फेमस माल रोट विजिट कर सकते हैं और शिमला के माल रोट को यहां की शॉपिंग कैपिटल भी कह सकते हैं यहाँ पर आपको small street shop से लेकर हर तरह के top brands के showroom भी देखने को मिलेंगे street shops, restaurants and British era की building से decorated mall road शिमला की lifeline है आप यहाँ पर shopping करने के साथ साथ यहाँ का traditional food भी enjoy कर सकते हैं शिमला का mall road shopping beautiful view and traditional food का perfect combination है next सबसे beautiful place जिसे आप अपने शिमला के trip में कभी भी मिस नहीं कर सकते हैं वो है शिमला का the beautiful जाकू temple यह एक हनमान मंदिर है और शिमला के highest जाकू हिल पे situated है और इसकी height sea level से approximately 7500 feet है जाकू temple के चारों तरब बहुत greenery है और यह बहुत peaceful place है जाकू temple की सबसे खास बात यह है कि यहां से आपको शिमला टाउन का beautiful view देखने को मिलेगा और साथ ही यहां है हनमान जी की 108 feet मूची मूटी जो इस जगह को और भी beautiful बनाती है यहां आप अपनी कार से आ सकते हैं या फिर mall road से by walk भी आ सकते हैं एक और option है cable car का जिसका किराया 250 से लेकर 300 rupees per person हो सकता है तो आप जब दे शिमलाएं इस जगह को मिस ना करें next beautiful place है the famous town of कुफरी शिमला से कुफरी का distance approximately 16 km है और कुफरी जाना चाता है अपने beautiful view, adventure activities and shopping के लिए और इसके अलावा आप enjoy कर सकते हैं horse ride इसका किराया है 500 rupees per person approximately और अगर आप शिमला की हसल बसल से तोड़ा दूर जाना चाते हैं तो कुफरी आपके लिए must visit place होगा क्योंकि ये एक बहुत ही peaceful place है next place है महसुनाग temple और ये temple कुफरी के महसुहिल पर situated है और इसे महसुनाग देटा की जन भूमी भी कहा जाता है यहाँ से शिमला का panoramic view भी आप enjoy कर सकते हैं next place है apple garden adventure park यहाँ पर आप apple garden विजिट करने के साथ साथ adventure activities भी enjoy कर सकते हो यहाँ के entry fees approximately 400 rupees per person हो जो कि vary करती है number of activities जो आप select करते हैं इसके बाद आप visit कर सकते हैं मा तारा देवी temple जो कि हिमाचल प्रदेश के शोगी शेहर में situated है और शिमला से लगभग 20 km के distance पर है यह temple शेहर के hustle-bustle से दूर है बहुत ही beautiful and must visit temple है इस मंदिर को राजा भुपेंद्र ने सेन काल में लगबग 250 साल पहले बनवाया था यहाँ से शिमला के शेहर का पूरा view दिखाई देता है और आप beautiful sunset भी enjoy कर सकते हैं यहाँ से तो अगर आप शिमला के आसपास एक बहुत ही शान्थ प्लीस सर्च कर रहे हैं तो इस temple को जरूर visit करें यह थी शिमला के कुछ best places जिन्हें आप अपनी next road trip में include कर सकते हैं